असलाम लेकुम नाजरीन, मीठी इत पे कुछ मीठा ना हो, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, आज हम बनाने लगे हैं जैली कस्टर्ड, आज मैं आपको स्पेशल तरीके से बनाना सिखाऊंगी, सबसे पहले लिया है बॉयल वाटर, इसमें एड करेंगे जैली पाउडर, इसको बॉयल करना है फॉर फाइव मिनट्स, फिर अब हम इसका बर्नर ओफ कर देंगे, इसको रिशॉट कर लेंगे और इसको रिफिजर्ट कर देंगे फार 15 मिनट्स, यहां पर मैने लिया है वन कैजी मिल्क, जिस फ्लेवर का कस्टर्ड आपको पसंद हो आप लिया सकते हैं, य बिल्कुल इसी तरह से, जैसे अभी मिल्क बॉال होते होते बचलत होगी, इसी तरह से मिल्क बॉال हो जाता है और हमेशा ह HEY होता है, अब हम इसमें एड करेंगे कस्टर्ड पाउडर, इसको हम रेजुली एड करना है, साथ सा मिक्स करते रहना है, चमजह हिलाते say K奶, मोन मेर् पसंदे को खोलना मिश्किल है यह भी हम आप में से कस्टड में एड़ करें गे । जैली हो रेफ्रिजर्ड हो गई है अब हम इसकी कटिंग कर ले दे हैं किसी भी शेव में जो आपको पसंद इसके कटिंग कर सकते हैं अब मैंने एड किया, cutting, और आपकेस्टेण me एड मैंने कंटेट कर सकते हैं मैंने कोक्टेल एड किया लेकिन कोक्टेल एड करना है, आपकेस्टär करों आपकेस्टेळ रखने हो mm इससे क कस्टेद पतला हो जाएगा और इसकी रेफुजरेट अचीतरा से नहीं होगा गानिशिंग को प्रीटों ने के बाद इसको मैंने रेफिजिट किया था फार 15 मिनर्स बहुत मज़ेगा बहुत रिलीशियस जैली कस्टर विद कॉक्टेल रेडी है मिठी एद है आप लों को मीठी तरफ से बहुत सारी एद मुबारी मिठी एद पर ये मिठी डिश जरूर बनानी है आपने और मुझे जरूर बताना है अगर आपको रेफिज भी पसंद आती है मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राब जूर कीज़ेगा थैंक यू अल्ला हाफिज